तो भाई बीएमसीएम का हैंगओवर उतारने मैं गया Malayalam Movie देखने Aavesham. मलयालम में ही देखी विद सबटाइटल्स, हिंदी में I think available है ही नहीं। एंड घर पे आकर देखी Netflix पर Diljeet Dosanjh की Chamkila. तो कैसी है ये दोनों मूवीज, आइए बात करते हैं। वेल हेलो, मेरा नाम है Yogi और हमारी मुलाकात बार बार होगी। सबसे पहले बात Aavesham की। भाई ये जो मूवी है Aavesham, ये एक्चुअली एक गैंगस्टर Comedy फिल्म है, जहां कुछ लड़के इंजीनियरिंग पढ़ने के लिए बाहर जाते हैं, जहां उनके सीनियर्स उनकी रैगिंग वगैरह करते हैं एंड उनको हमेशा दबा के रखते हैं, मारना वगैरह। तो उनसे बचने के लिए लड़के एक लोकल गैंग के लीडर का सहारा लेते हैं एंड उसके बाद जो जो Comedy शुरू होती है भाई, फर्स्ट हाफ में हर पांच मिनट बाद मैं हंस रहा था। एंड जैसे जैसे कहानी आगे बढ़ती है, सेकेंड हाफ में you will feel seriousness in the story and the characters. But again उसमें भी सिचुएशनल Comedy इंप्लीमेंट की गई है which felt totally new in comedy genre. Movie का एक भी सीन ऐसा नहीं है जो बोर करेगा। Fahadh Faasil is a gem of acting. भाई क्या है एक्टिंग की है उन्होंने, एक, अ, गुंडे की, एक डॉन की। फैन हो गया भाई मैं इनका। And story line is little different than any other gangster comedy या कॉलेज Comedy मूवीज, और Comedy भी एकदम फ्रेश। मैं सीरियसली बोल रहा हूँ, लास्ट टाइम मैंने इतना एंजॉय सिर्फ मडगांव एक्सप्रेस में किया होगा। यार थिएटर हाउसफुल था एंड पूरा थिएटर पूरे दिल से हंस रहा था। पूरी मूवी एक जॉय राइड है एंड क्लाइमैक्स में Fahadh Faasil का फाइट सीक्वेंस चुम्मा कड़क मस्त जबरदस्त। यार not only Fahad, तीन यंग लड़के हैं इसमें जिन्होंने कॉलेज गोइंग बॉयज का रोल किया है। वो जिस तरह से फंसते हैं ना इस पूरे उथल पुथल में, you will love their acting too. भाई एक तरफ हमारा Bollywood बीएमसीएम लाके एमसीबीसी कर रहा है, वही मलयालम इंडस्ट्री देखो भाई। I am really glad के नागपुर में इसका शो लगा था। <laughs> मैं वेट कर रहा था कि मंजुमल बॉयज यहाँ लग जाए, लेकिन नहीं लगी। बट एटलीस्ट ये मूवी लगी है एंड मुझे देखने का मौका मिला, वो भी हाउसफुल थिएटर में। अगर हिंदी में होती तो और भी मजा आता, बट अगर आपके यहाँ सबटाइटल्स है तो इसे मिस मत करना। Aavesham को मेरी तरफ से फोर आउट ऑफ फाइव स्टार्स। अब बात Netflix पर आई फिल्म Chamkila की, जो एक रियल लाइफ कैरेक्टर पर आधारित फिल्म है। सेवेंटीज टू एटीज में पंजाब में एक सिंगर थे Amar Singh Chamkila, जिनकी गोली मारकर दिन दहाड़े हत्या कर दी गई थी। क्यों? क्योंकि वो अश्लील गानों के लिए ज्यादा फेमस थे। एंड जिस तरीके से वो अश्लील गाने इसमें दिखाए गए हैं, सारे एक्चुअली पंजाबी में है, लेकिन स्क्रीन पर हिंदी में लिखा आता है। तो कुछ लाइन सुनो। <laughs> किसने तेरे अंग मसले, कौन कर गया तुझ पे सवारी। और सुनो, बट इंग्लिश में बताता हूं। With all the raw milk you have, your looks creamy. नाग को जांगों के बीच रेंगने दे। भाई मैं बोला हाँ ये तो सच में अश्लील है, लेकिन उसके पीछे एग्जैक्टली कहानी क्या थी, क्यों वो ऐसे गाने लिखते थे, बैक स्टोरी क्या थी और क्यों उन्हें मारा गया, उस पर बेस्ड ये दो घंटे पच्चीस मिनट की फिल्म बनाई गई है बाय इम्तियाज अली और म्यूजिक दिया है by A R Rahman sir. Film A rated है क्योंकि इसमें अश्लील गाने तो है ही, बट गालियां भी है, बाकी विजुअल वल्गैरिटी नहीं है। मुझे समझ में नहीं आया कि इसे हिंदी फिल्म क्यों बोला गया जबकि इसमें नाइंटी परसेंट तो पंजाबी ही थी। बट एनीवेज, Amar Singh Chamkila ऐसे आर्टिस्ट थे जिनके गानों के कैसेट उस समय ऐसे बिकते थे जैसे नाइंटीज में पॉर्न फिल्म की सीडियां, चुपके चुपके। लेकिन सभी कैसेट्स रिकॉर्ड तोड़ बिकती थी। पर जहां कुछ लोगों को उनके गाने पसंद आते थे, वही कुछ लोगों को नहीं। पर इस फिल्म में ये दिखाया और समझाया गया है कि Chamkila जो गाने गाता था वो एक्चुअल में हर मर्द का डिजायर होता था, लेकिन हर मर्द अपने अंदर की बातें बोल नहीं पाता था, इसलिए Chamkila के गाने पसंद किए जाते थे। और सिर्फ लड़के या मर्द ही नहीं, फीमेल्स में वो और भी ज्यादा फेमस थे। फिल्म में बीच बीच में एंड इवन फिल्म खत्म होने के बाद real life footages and photos भी दिखाई गई है, जिससे ये तो पता चलता है कि इस Biopic को बनाने में इन्होंने काफी अच्छे से मेहनत की है। एंड दिलजीत ने Chamkila के कैरेक्टर को बहुत ही अच्छे से, बेहतरीन तरीके से निभाया है। बट ऑनेस्टली मूवी अच्छा हुआ Netflix पर आई है, थिएटर में आती तो पक्का नहीं चलती। It has a content which is not commercial. ऐसे कंटेंट को बहुत कम लोग पसंद करते हैं। सो ओवरऑल अगर आप अपने खाली समय में ये मूवी देखना चाहते हो तो देख सकते हो, लेकिन फैमिली के साथ थोड़ा अवॉइड कर लेना। मेरी तरफ से इस फिल्म को थ्री आउट ऑफ फाइव स्टार्स मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय। What happened?